चीन के कुल 118 मोबाइल ऐप बैन कर दिए हैं। पबजी को बैन कर दिया गया है। प्रशांत हमारे साथ इस खबर पर जुड़ रहे हैं हमारे संवाद
तो बेसिकली आप सभी ने न्यूज़ तो देख ही ली होगी और काफ़ी सारे यूट्यूबर्स की वीडियोस भी देख ली होगी जिसमें लोग बता रहे हैं कि भाई PUBG MOBILE को बैन कर दिया गया है। तो ये सच है या फिर झूठ है, वही चीज़ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। अगर बैन कर दिया है तो अब मेरा क्या होगा या फिर आप लोगों का क्या होगा, ठीक है। तो वही चीज़ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगा। तो गाइस देखो, सबसे पहले अगर बात करी जाए तो अभी कुछ टाइम पहले आप लोगों को पता होगा कि PUBG MOBILE जो है वो टेस्टिंग के लिए गया हुआ था। PUBG MOBILE जो है कुछ ऐप के साथ में रेडार में आ गया था जिसमें उसको भी टेस्ट वेस्ट करा होगा। तो देखा होगा गाइस कि उसके अंदर भी कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिससे कि अपने देश को कोई भी हार्म पहुंच रहा हो, ठीक है। तो उस वजह से PUBG MOBILE को अब इंडिया के अंदर भी बैन किया जा रहा है। ये बिल्कुल ही सच न्यूज़ है। तो गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों को एक क्लिप दिखा देता हूँ जो कि मैंने न्यूज़ चैनल से ली है, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग वो क्लिप को देखो।
समेत चीन के कुल 118 मोबाइल ऐप बैन कर दिए हैं। पबजी को बैन कर दिया गया है। प्रशांत हमारे साथ इस खबर पर जुड़ रहे हैं हमारे संवाददाता। प्रशांत, जिंदगी एक तरीके से बर्बाद कर रखी थी पबजी ने, पैसा बर्बाद होता था, जान चली जाती थी। गांव तक में अब ये लॉकडाउन के चलते पबजी गेम जो है वो बहुत लोकप्रिय हो गया था, जो कि बहुत हानिकारक भी साबित हो रहा था। बहुत बड़ा फैसला सरकार का।
बिल्कुल, देखिए अनुराग, जो आपने बताया उसके अलावा जो सरकार ने जो आदेश दिया है उसमें कई अन्य कारण भी गिनाए गए हैं इन जो मोबाइल ऐप्स हैं उनको बैन करने के लिए। और उसमें सबसे प्रमुख जो बात कही गई है, जो आदेश आया है, उसमें ये कहा गया है कि ये जितने ऐप्स थे, जो 118 ऐप्स हैं जिनका नाम जो पबजी सबसे प्रमुख है, उसके अलावा लूडो जो एक ऐप है जो कई मोबाइल में आपको भारत में मिल जाएगा, उसको भी बैन किया गया है। उसमें कहा गया है कि ये जितने भी ऐप्स थे ये भारत की सुरक्षा और संप्रभुता के लिए खतरा बनते जा रहे थे। ये सबसे बड़ी बात कही गई है जो।
तो वैसे मैं पूरी न्यूज़ नहीं दिखा सकता, आप लोगों को पता कॉपीराइट वगैरह लग जाता है, बट इस न्यूज़ से आप लोगों को ये चीज़ बिल्कुल क्लियर हो गई होगी कि PUBG MOBILE को फाइनली इंडिया में बैन किया जा रहा है। मुझे पता है इस चीज़ से काफ़ी सारे लोग परेशान होंगे, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग एज ए व्यूअर या फिर एज ए गेमर इस वीडियो को देख रहे हो तो आप लोगों को पता होगा आप लोग सिर्फ मतलब गेम को खेलते हो, लेकिन हम जो है मतलब हमारे एक तरीके से आप लोग कह सकते हो एक तरह का बिजनेस होता है जिसकी वजह से इससे हमारी इनकम वगैरह भी होती है। तो आपके साथ साथ दिक्कत सबसे ज़्यादा हम लोगों को भी है। लेकिन मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूँ गाइस, सबसे मेन जो चीज़ है वो है वो जगह जहाँ पर हम लोग रह रहे हैं। अगर उस जगह पर PUBG MOBILE जैसे किसी भी ऐप की वजह से कोई भी दिक्कत परेशानी होती है तो मैं मतलब आशा करता हूँ आप सभी लोग इस चीज़ को मतलब समझोगे, ठीक है। मतलब किसी को भी गाली वगैरह मत दो, किसी भी वीडियो के अंदर में जाकर के कुछ भी उल्टी सीधी बातें मत लिखो, किसी भी गवर्नमेंट को गाली मत दो, क्योंकि ये जितनी भी चीज़ें हो रही हैं गाइस ये हमारी सेफ्टी के लिए हो रही हैं। क्योंकि अगर हम लोग ये सारे गेम या फिर ये सारे ऐप यूज़ करते हैं और इन ऐप के यूज़ करने से दूसरे देश को कोई और फ़ायदा होता है और फिर वो उसी फ़ायदे से हमारे देश के ऊपर में कोई और इम्पैक्ट डालता है तो वो चीज़ सही नहीं है। मतलब मैं इस चीज़ के बिल्कुल सपोर्ट में हूँ कि अगर ये फैसला इंडियन गवर्नमेंट ने किसी भी कारण से लिया है तो वो चीज़ सही है, और मैं होप करूँगा कि आप सभी लोग इस चीज़ को सपोर्ट करोगे। एंड देखो गाइस, बात आती है गेम की, तो हम लोग मतलब पबजी नहीं है, इसके अलावा और भी काफ़ी सारी गेम है। तो गाइस अगर पबजी बैन भी हो जाता है तो दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। जैसे कि आप लोगों को पता है टिकटॉक बैन हुआ तो एम एक्स टकाटक, उसके अलावा मतलब इतने सारे ऐप आ गए, ठीक है। उसी तरह से PUBG MOBILE जैसे ही अगर बैन हो भी जाता है ना तो आप लोगों के सामने काफ़ी सारे और भी गेम आ जाएंगे। एंड जब तक हम लोग बैठे हुए हैं, हम लोग आप लोग को इंटरटेन करने के लिए आप लोगों के लिए और बढ़िया बढ़िया गेम्स वगैरह और भी सारी चीज़ें लेकर के आएंगे। बट अभी के लिए मैं सिर्फ इतना होप करता हूँ कि आप सभी इस चीज़ को सपोर्ट करो, ठीक है, कोई भी नेगेटिविटी नहीं फैलाओ। और गाइस काफ़ी सारे लोग बोलेंगे कि अभी तक PUBG MOBILE जो है प्ले स्टोर पर भी दिख रहा है एंड अभी हम लोग उसको चला रहे हैं तो चल भी रहा है, तो ये चीज़ अभी चलेंगी, ठीक है। अभी कुछ टाइम बाद, मतलब अभी से दो घंटे बाद, पाँच घंटे बाद या फिर कल या फिर परसों में कभी भी ये चीज़ बैन हो सकती है, क्योंकि न्यूज़ में क्लियरली ये चीज़ दिखा दी गई है कि PUBG mobile फाइनली बैन हो चुका है। तो बस यही था आज की इस वाली वीडियो के अंदर में आप लोगों को सिर्फ ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन देनी थी। और देखो सब्सक्राइब कर लो, आगे चल करके और भी काफ़ी सारे गेम हैं और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनसे आप लोग इंटरटेन कर सकते हो, टाइम पास कर सकते हो, तो वो सारी चीज़ें आप लोग को इस चैनल पर मिलती रहेंगी। ऐसा नहीं है कि पबजी खत्म हो गया तो आपका और हमारा जो रिश्ता था, जो मतलब एक फैमिली वाली चीज़ थी, वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आगे चल के आप लोगों को और भी काफ़ी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें इस चैनल पर देखने के लिए मिलेंगी। ढूंढेंगे कुछ ना कुछ नया, और आप लोगों के मन में कोई भी नई चीज़ आती है तो आप लोग कॉमेंट करना, इस वीडियो को दोस्तों के साथ में शेयर कर देना ताकि उन लोगों को भी पता चल जाए कि भाई PUBG mobile फाइनली बैन हो चुका है। तो मिलते गए आप सभी से एक बढ़िया सी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.